दीप मॉर्निंग वैसे तो यूएस मार्केट बंद रहेंगे तो ठंडा ही माहौल रहेगा लेकिन क्या कुछ इंपॉर्टेंट बीते हफ़्ते हुआ है आज कहाँ रखनी है नज़र?
हम्म। बहुत सारा एक्शन होने वाला है। ऑफकोर्स आज तो America बंद है हम्म। और थोड़ा बाजार भी अच्छे मूड में दिख रहे हैं क्योंकि वहाँ से आपको कोई संकेत नहीं आने वाले <laughs> थोड़ा sgx nifty भी ठीक दिख रहा है, बाकी एशिया भी ठीक दिख रहा है, बट काफी एक्शन पैक्ड हफ्ता रहने वाला है क्योंकि आ, हम देख रहे हैं कि नतीजों का सीजन शुरू हो चुका है फुल फ्लेज में।
एग्जैक्टली फिंगर्स क्रॉस्ड।
आ, कई सारे नतीजे फ्राइडे को भी आए, उनके बारे में बताता हूं। इस हफ्ते Goldman Sachs, Morgan Stanley, Netflix, PNG जैसे दिग्गज कंपनीज के नतीजे आएंगे, तो उस पर बाजार की नजर रहेगी। इसके अलावा बैंक ऑफ जापान की पॉलिसी आएगी और ये काफी इंटरेस्टिंग रहेगी जब से उन्होंने अपनी बॉन्ड फ्लेक्सिंग की स्ट्रैटेजी सामने लाई है। फिर हमने देखा फ्राइडे को सरप्राइज बॉन्ड एक्शन भी आया था बैंक ऑफ जापान की तरफ से, तो फिर वहां से आज आपको देखना पड़ेगा कि आज नहीं वेडनेसडे को आएगी पॉलिसी, तो देखना पड़ेगा उस पर बाजार कैसे रिएक्ट करते हैं। चीन से काफी सारा आर्थिक डेटा आने वाला है, इंक्लूडिंग उनके जीडीपी के आंकड़े, America में रिटेल बिक्री के आंकड़े आने वाले हैं और डावोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम भी शुरू हो चुका है, तो वहां से भी कुछ संकेत और कुछ कमेंट्री आएगी वर्ल्ड लीडर्स और कॉर्पोरेट लीडर्स की तरफ से। तो बहुत एक्शन पैक्ड हफ्ता होने वाला है और पिछला हफ्ता भी काफी एक्शन पैक्ड था, जैसे हम सब ने देखा ही है, अमेरिकी बाजारों की शानदार चाल रही और फ्राइडे को भी हमने देखा एक्शन वैसा ही बरकरार रहा। लगातार चौथे दिन आपने डाउ में तेजी देखी है, करीब 100 अंक ऊपर बंद हुआ। Nasdaq लगातार छठे दिन आपको पॉजिटिव दिखा है, पौन परसेंट की तेजी वहां पर भी आपको आती हुई दिखी। सुस्त शुरुआत हुई थी, ओपनिंग पर अमेरिकी बाजार गिर रहे थे, वहां से फिर रिकवर होकर हमने देखा कि दिन की ऊंचाई पर बंद हुए, निचले स्तरों से डाउ पर 300 से ज्यादा अंकों की आपने रिकवरी आते हुए देखी थी और दिन की ऊंचाई पर अमेरिकी बाजार आपको बंद होते हुए दिखे हैं। बॉन्ड यील्ड साढ़े तीन परसेंट के नीचे है, कोई परेशानी वहां पर नहीं आ रही है। जो इनिशियल सुस्त एक्शन आपने देखा था वो बैंक अर्निंग से देखा था, क्योंकि Morgan Stanley, Wells Fargo, Citigroup और बैंक ऑफ America के नतीजे आए थे, तो उसके बाद बैंक्स में थोड़ा मिला जुला एक्शन रहा, थोड़ा बाजार वहां से लड़खड़ाए थे, बट then हमने देखा कि लंबे वीकेंड से पहले अमेरिकी बाजार आपको डेज हाई पर बंद होते देखे और लगातार दो दिन थर्सडे और फ्राइडे हमने देखा अमेरिकी बाजार डेज हाई पर बंद हुए। तो संकेत जो वहां से आ रहे हैं वो अच्छे ही आ रहे हैं। लगातार दूसरी साप्ताहिक बढ़त भी थी, अगर आप वीकली बेसिस पर देखें डाउ दो परसेंट, S and P five hundred पौने तीन परसेंट एंड Nasdaq जो आउट परफॉर्म कर रहा है यहां पर भी पौने पांच परसेंट की तेजी रही। तो लगातार दूसरे हफ्ते आईटी की तरफ से लीडरशिप आपको America में आती हुई दिख रही है। यूरोप में भी आधे परसेंट के तक की तेजी थी, कोई परेशानी वहां पर नहीं रही। Commodities में जैसा आप बता ही रही थी दमदार एक्शन बना हुआ है। आज सुबह थोड़ा मिला जुला कारोबार आपको दिखेगा, बट डॉलर इंडेक्स साढ़े सात महीने के निचले स्तर पर है, करीब 102 के आसपास trade कर रहा है, तो कोई परेशानी वहां पर नहीं है। सोना नौ महीने की ऊंचाई पर है, 1920 डॉलर पर आपको आते हुए दिखा है। पिछले दो तीन महीनों में सोने में जबरदस्त एक्शन आपने देखा है, पिछले हफ्ते भी ढाई परसेंट ऊपर था। कच्चे तेल में भी एक रिकवरी देखी है चाइना की रीओपनिंग से, पिछले हफ्ते करीब साढ़े आठ परसेंट की तेजी रही और आज सुबह भी देखेंगे तो 85 के आसपास ही आपको ब्रेंट trade करते हुए दिखेगा। नेचुरल गैस ये आप देख रहे हैं 11 महीने के निचले स्तरों पर trade कर रहा है और बेस मेटल्स में भी हमने दमदार एक्शन बनते हुए देखा है। तो ओवरऑल बाजार से अच्छे संकेत आ रहे हैं। फ्राइडे को हमारे बाजार भी थोड़ा रिकवरी हुए थे और काफी एक्शन पैक्ड हफ्ता है। ऑफकोर्स आज अमेरिकी बाजार बंद है, बट बाकी एक्शन आपको देखना पड़ेगा।
चलिए, तो सारे एक्शन पर रहेगी नजर और उम्मीद हम यही करते हैं कि भले ही यहाँ पर अमेरिकी बाजार बंद रहे, लेकिन हमारे मार्केट्स हैं कुछ अपने दम, कुछ अपने क्यूज पर स्ट्रेंथ के साथ कारोबार करते नजर आएंगे। Deepanshu, thank you so much वो पूरी डिटेल्स दर्शकों के सामने रखने के।